जै राधि गोविन आज क्या खास संदेश है आप लोगों के लिए विश्णुची की तरफ से वो हब अभी जानेंगे ये एक टाइम्लेस जेंडर लेडिंगे तो हो सकता है सबके साथ रेजनेट ना हों क्योंकि सब लोगों की वाइस, एनरजी, सिच्वेशन एक ही टाइम प कि हम सभी लोग अलग हैं और अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग एनरजीस में रहते हैं हम लोग तो मेरी आप लोगों से रिक्वेश्ट है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरी सिच्वेशन के हिसाब से ये रेडिंग ये वेडियो मेरे साथ मैच कर रहा है तो खुशी खुशी पॉजिटिबली आप ये गाइडन्स ले सकते हैं इस रेडिंग में जो भी गाइडन्स है उसे आप फॉलो कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि नहीं ये मैच नहीं कर रहा है ये सही नहीं है तो आप इसे छोड़ सकते हैं अभी तक आपने अपने जिंदगी में जो कुछ भी अचीव किया है वो आपने अपनी सेल्फ डिसिक्प्रीन से करी मैनस से और विल पावर से अचीव किया है आपका प्लास पॉइंट ये है कि आप बहुत प्रैक्टिकल डिसिशन लेते हो जहां पर भी जाते हो ग्राउंडेट रहते हो इसे लिए अगले दो सालों में आप एक स्टेपल जगे पे पहुँच जाओगे अब बहुत जादा आद्वर निर्भर बनने वाले हो अब ऐसी पोजीशन में जाने वाले हो जहां पे आपको किसी की ओपिनियन पे रिलाई करने की सर्वत नहीं होगी आपने अपने लाइप में जो भी क्रियेट किया है अपने बल्बुते पे किया है और आगे जाके ऐसा ही रहने वाला है ऐसा ही होगा अप जो करियर पाथ फॉलो कर रहे हो अगर वो करियर पाथ आपने छोड़ा नहीं है चेंज नहीं किया तो आप बहुत हाई लेवल पे पहुँचने वाले हों आपका एक स्प्रिच्वल फैमली है उस स्प्रिच्वल फैमली से आप तभी मिलेंगे आप उन तक तभी बहुत सकते हैं जब आपका सोल एक लेवल ऑफ एडवांस्मेंट जो है वो आपको खुदी पार करने होगी आपको बहुत ज़ादा थ्यान रखने की ज़रूरत है कि आप कलत रास्ते पे चले न जाएं आपको डिस्ट्रैट करने के लिए बहुत लोग मिलेंगे भटक जाएंगे आप तो आपको बार-बार अपने आपको महसूस करवाना है कि नहीं मुझे सही रास्ते पे जाना है मैं सही रास्ते पर ही हूँ जो लोग आपके दिल के करीब है उन लोगों के साथ आपका कोई साइकिक कनेक्शन है इसलिए अगर उनको कुछ हो जाता है तो आपको पता चल जाता है पतलब इंट्यूटिवली आपको पता चलता है ओम क्लीम कृष्णा आया नमहा ये मंत्रा अगर आप चैन कर सकते तो आपके लिए बहुत हल्पफुल रहेगा ट्रस्तिसे इस अवे नोवलेंट यूनिवोर्स स्टे पॉजिटिव स्टे हैपी स्टे प्लेस्ट थैंक यू राधी राधी